और न सो कर सके अपने को प्रतिपाल। अनंत जन्म की भूल को छिन में डारें खो। श्री कुंज बिहारिन लाडली, तुम ते सब कछु हो। मैं तेरी हूँ नागरी, तू मेरी हित प्राण। जान न दीजो जगत में परसों पद सुखदान। जो बिगड़ेगी रावरी होई भगत उपहार। ताते तुम सो कहत हो ऐच आपने पार। भूल छुड़ाओ लाडली समझ देओ भरपूर। यह बात तिहारे हाथ है मेरी सजीवन मूर। मेरी लाज लाडली तो ही सवई तिहारे हाथ। श्री बिहारी दास को अवन आनगत तुमरे चरण कमल मम्मा। मम मनोहर दास पदाम्बुजे वसतु सर्वदुराश विनाशिके। तदनुगामि सुसंगतिरस्तु मे वपुरिदं विभुनानतु यातु मे। मूर्धना नमामो हरिदास पादं वाचा बदामो हरिदास नाम। पश्याम द्रगभ्याम हरिदास मूर्तिं साधो न विधवो हरिदास पुण्यम। सुजस श्री हरिदास को श्रवण भर सर्वदा रसन श्री हरिदास गुण नाम भाखूं। नासिका सहज श्री हरिदास सौरभ सुतन मनस श्री हरिदास निषदोष। जय श्री वर बिहारिंदा श्री हरिदास विपुल बल सकल खल लोक विधि विषम नाखों।
धन्य सोई शीस श्री हरिदास चरण वंदन करे। नैन श्री हरिदास के रूप राख। परमोज्वल चिन्मय महामधुर रसा। निर्वध नित्य विहार पूर्ण प्रेम प्रकाशक। अखिल माधुर्य एक मूर्ति अशेष रसिक चक्र चूड़ामणि। रसिक कमल कुल दिवाकर। ललिता अवतार। प्रेम सहेली स्वरूप रसिकों के जीवन प्राण। अनन्य नृपति श्री स्वामी हरिदास जी महाराज। प्राण सर्वस्व बांके बिहारी बिहारिन जो समस्त धामों के मुकुटमणि श्री धाम वृंदावन चंजू। गुरुजन आचार्य जन रसिक जन प्रेमी जन भक्त जन श्री हरिदास श्री हरिदास। पूर्व प्रसंग में प्रेमी जनों आपने श्रवण किया था श्री स्वामी आसधीर देव जी महाराज के पास पांचों जपना भगना गुरुजन गंगाधर, जपना भगना भीला गुरुजन गंगाधर, पांचों के पांचों जाके प्रार्थना करते हैं कि हे महाराज, हे गुरुदेव, निधवन राजू में राजपुर में ते निधवन राजू पास में वहीं की वहीं, हे महाराज कृपा करो, अब हमको ये गृहस्थ मार्ग, संसार का मार्ग ये सुहाता नहीं है, अब हमको विरक्त भेज दीजिए। ये प्रार्थना की। इष्ट पिछान मिष्ट मन जाने तब अनन्य है तम ब्रह्माने। हे गुरुदेव, आपकी कृपा से इष्ट की पहचान होगी और इष्ट के चरणों में अनन्य भाव होगा, तब हमको अपने स्वरूप का ज्ञान और इष्ट के स्वरूप का ज्ञान और अपने को वस्तु हस्तावल कर पाएंगे। इसलिए अब हम पे कृपा करो, इस संसार सागर से निकालो। हे रसिक श्रोमण अंतर्यामी गुरुदेव, आप कृपा करिए। आज देव जी महाराज ने उनके सुंदर महात्याग में वचन श्रवण किए।
और अमृत में वचन बोले, आहो ऋषिराज परम बैरागी, तुम सम कौन विश्व में त्यागी। शिष्यन ते कह रहे हैं श्री गुरुदेव, अहो ऋषिराज। अहो शब्द एक आश्चर्यजनक शब्द होता है। अहो ऋषिराज, तुम्हारे समान ये सब महात्यागी कौन हो सकता है विश्व में? क्षुद्र देव को पाए नर, एक क्षुद्र देवों की उपासना जो करते हैं मनुष्य और मन लगा के करते हैं, उनको छोड़ भी नहीं पाते हैं हरि की उपासना करने के लिए, ऐसा मन उनका चिपक जाता है। और तुम्हारे पास तो भगवान नारायण कितनी बार आए, लेकिन तुमने क्षुद्र देव को पाए नर दास होत जिय जान, तुम बिहार बिन तज दई नारायण की कान। तुमने एकमात्र नित्य विहार मांगा, निर्बद विहार मांगा, भगवान नारायण जो देना चाहते थे तुमने नहीं लिया, उनसे कह दिया और कुछ नहीं चाहिए, तुम जैसा महात्यागी कौन हो सकता है? तुम एकमात्र नित्य विहार के सार के अनुरागी हैं, विश्व में त्यागी तुम्हारे समान कोई नहीं है, तुमने अनेक जन्म धारण किए हैं और तुम्हारे समान और हम किसी को नहीं कह सकते, ऐसा गुरुदेव कह रहे हैं। सुने गुरुजन सत बात हमारी, तुम जन नित्य केल व्रतधारी। हे गुरुजन गंगाधर, तुम सब लोग हमारी बात सुनो, तुम्हारा व्रत है कि नित्य विहार चाहिए, तुम भूल गए हो। गुरुदेव याद दिला देते हैं अपना स्वरूप, तुम्हारा स्वरूप ये है, नहीं ये जीव भूला हुआ है। ऐसे तपस्या के धनी अनगिनत जन्म, पहाड़ों के पहाड़ लग गए हड्डियों के, दस हजार योजन ऊंचे। दस हजार योजन का मतलब है एक लाख बीस हजार किलोमीटर ऊंचाई, एक हज-, एक लाख बीस हजार किलोमीटर ऊंचाई के पहाड़ पांच।
इनकी हड्डियों से बने। ऐसे महातपस्वी बार बार पधार जाएं, यही वरदान मांगे, यहीं आके फिर तपस्या कर, फिर पधार जाएं, फिर तपस्या, तपस्या करते करते प्राण छोड़ दें, लेकिन नित्य विहार नहीं मिला। अब तो स्वामी जी उदार चूड़ामणि आ गए, अब चिंता मत करिए, अब नहीं। तुम और जपना भगना भीला, गंगाधर घर लखियों लीला। मेरी बात सुनो गौर से, अब तुम तुम भूले पड़े हो अपने स्वरूप को। गंगाधर के यहाँ अद्भुत लीला के दर्शन करना। तुम गुर्जन और जपना भगना भीला। आप गुरुदेव के ऐसे गोप्य वचन सुन के विचार करने लगे और थके जके रह के पांचों के पांचों हाथ जोड़ के कहने लगे, हे परम कृपालु गुरुदेव जी, आपके तत्वों का, आपके शब्दों का जो तत्वमय शब्द हैं, उनके जाल को हम समझ नहीं पा रहे हैं। हम सब फंस गए हैं आपकी ये मधुर वाणी में, और मन बुद्धि चित्त अहंकार, तुम स्वामी के चरण रज लगत हमारे शीस, हम सेवक ये मान मन भई भक्त पक्ष बख्शीश। हम तो आपके दास हैं, हम अब आपकी परोक्ष वाणी गोप्य वाणी को नहीं समझ पा रहे हैं। जन हमसे कोई भूल हो गई है, ऐसे हमसे कह रहे हो और ऋषिराज। जब शिष्य से ऐसे गुरुदेव कहने लग जाएं, कभी कभी विनोद में कोई गलती में भी कह रहे तुम तो बहुत ज्यादा सिद्ध बन रहे हो, ऐसे भी तो वो घबरा रहे हैं कि ऐसी हमसे कौन सी गलती हो गई, तो ऐसे कह रहे हैं श्री गुरुदेव। श्री गुरु चरण शौच जल ऐसो, सेवक लखत सुरश्री जैसो। हे गुरुदेव, आपके चरणों का धोमन ऐसे मानो जैसे साक्षात गंगा समस्त जीवों को पावन करने वाली, ऐसे आपके चरण धोवन है। दासी सपरस बन आवे, कोट मुक्त संभाव बढ़ावे। आपके श्री चरणों का सपरस चरणोदक का पान तो हमारे भाग्य खुल जाएंगे। फिर श्री मुक्ते करत बड़ाई, हम ते कछु चूक बन आई। लेकिन आप हमारी बड़ाई कर रहे हैं कछु इस तरीके की प्रशंसा जो कि मतलब विशेष प्रकार की, तो हमसे कोई महान गलती हो गई है। प्रभु हमको बता दो क्या हमसे, हम नहीं समझ पा रहे। ऐसा होता है।
जल्दी से शिष्य की गुरुदेव प्रशंसा नहीं करते हैं, फिर भी भाव उमड़ता है तो करते भी हैं, लेकिन बहुत बड़ी प्रशंसा, अरे तुम्हारे समान कोई नहीं, कोई नहीं है पूरे विश्व में ऐसा महात्यागी, ऐसे कह रहे हैं। हम भ्रमित हैं, हमारा गाद शिथिल हो रहा है प्रभु, हमको आप समझाइए कौन सी गलती हो गई हमसे। श्री महाराज कहने लगे, गुरुदेव जी, हम सब कही जथारत बानी, तुम पांचों सबके सन्मानी। हमने सांची सांची बात कही है, तुम पांचों के पांचों सबके सम्मानी हो, ऐसा कौन होगा जो तुम्हारा सम्मान न करे, उस योग्य हो तुम। भूल गए अपनो निज रूपा, प्रथम जन्म मध्य परम अनूपा। तुम अपना रूप भूल गए हो। संचित द्रव्य सुधर्म अतिता के फल को स्वाद, गंगाधर प्रगटे हैं, गंगाधर घर प्रगटे हैं, सेवो तज अपवाद। संचित द्रव्य सुधर्म अति, संचित द्रव्य का है तुम्हारा अति धर्म, तुमने अति धर्म एकत्रित किया है, तपस्यारत, फिर आखिर भक्तिरत, और वाके फल को स्वाद क्या है कि गंगाधर जी के यहां प्रकट हुआ वह फल का स्वाद। क्या प्रकट हुआ महाराज? चौके सब सुन श्री गुर गाथा, जुग कर जोर नमित पद माथा। चौक पड़े महाराज, कौन सी क्या प्रकट होगा गंगाधर जी के यहाँ, जिससे कि हमारे समस्त जन्मों का ऐसा क्या बात है, आप स्पष्ट बताओ गुरुदेव। नम्र होए बोले मृदुवाणी, कथा लौकिक श्री मुख गानी। आप अलौकिक कथा हमको कृपा करके बताओ, भिन्न भिन्न करके समझा दो। बोले सुनो बस, तुमने पूर्व समय में पांचों ने बहुत बड़ा तप किया। जब तपस्या पूर्ण होने को आवे, भगवान नारायण आवे, वो कहें वरदान मांगो, तुम कहें हमको नित्य विहार चाहिए। भगवान बोले ये तो नहीं चाहिए, इसके अलावा और कुछ भी मांग लो, और कुछ भी मांग लो।
फिर तुम कहते थे कि हमको अगले जन्म में भी यही सुध रहे अथवा मृत्यु के समय पर ये सुध रहे और कुछ नहीं मांगे, इसी स्मृति में हमारा शरीर छूट जाए, अगले जन्म में भी यही मांग रहे हमारी, और कुछ नहीं चाहिए। ये बड़ी टेक महात्याग। तो वरदान दे के कि हाँ ये स्मृति तुम नहीं भूल पाओगे, यही मांग रहेगी तुम्हारी सदा सदा। ऐसा वरदान दे के प्रभु चला चले जाते होते, लेकिन तुम ऐसे दृढ़ भाव में कि प्रत्येक जन्म में वही आशा लिए, नित्य विहार चाहिए और कोई आशा नहीं। ऐसे जन्म अपार धर भईज अस्थि पहाड़, अपार जन्म धड़े अस्थियों के पहाड़ के पहाड़ लग गई। मंत्र गुरु उपदेश बिन दुर्गम नित्य विहार, क्योंकि तुम स्वयं अहम भाव में स्थित होकर तपस्या करते रहे। लक्ष्य तो एक रहा, लेकिन गुरुदेव का मंत्र नहीं लिया और नम्रता नहीं आई और भक्ति में हृदय नहीं हुआ, तपस्या में रहे, लक्ष्य वो रहने के कारण वाणिक तो ये बनेगा, लेकिन बहुत समय लग गया। सुनि नारद गुरु मुख उपदेशा, पाव मंत्र गोपाल सुवेशा। फिर नारद जी के मुख से उपदेश सुन के, भगवान के मुख से उपदेश सुन के गोपाल मंत्र प्राप्त हुआ और फिर तुम साधन में लगे। पूर्व प्रसंग में आप लोग सुन चुके हैं। लखी तुम्हारी तो प्रेम भाव जो तो विधि बने आई, ताते एक सहचरी धाई। फिर नित्य निकुंज महलते हे पांचों के पांचों तुम ऋषि हैं, नित्य निकुंज महल से फिर एक सहचरी आई और सहचरी ने कहा, लखी तुम्हारी तप मैं देही, फिर तुम नित्य विहार सनेही। एक तो तपस्या में देही, काम क्रोध लोभ मोह से परे, और फिर जो है नित्य विहार के सनेही रहे। तुम्हारी दृष्टि सखी नहीं आवे, बचन तनक श्रवण में जावे। ऐसे पवित्र शरीर होने के बाद भी तन मन अंतःकरण फिर भी सहचरी नजर में नहीं आई। वो क्षमता तुम्हारे अंदर नहीं थी कि सहचरी के दर्शन हो जाए, और उनके वचन भी तुम्हारे कानों में नहीं पड़े। सो अव्यक्त व्यक्त तुम रूपा, सच्चिद आनंद भाव अनुपा। तो तुम व्यक्त रूप में, वो सहचरी अव्यक्त रूप में, तुमको उनके दर्शन नहीं हुए।
दिव्य दृष्टि तुमरी सब कीनी, चित्त की दृगनता कहें चीनी। सहश्री ने कृपा करके फिर तुमको दिव्य दृष्टि प्रदान की थी। उपजो और आनंद पारा, सब तुम कर न सके निर्धारा। तुम्हारे हृदय में फिर आनंद की बाढ़ लग गई सहचरी के दर्शन करके। उसको लिखित नहीं कर सकते कितना तुमको सुख प्राप्त हुआ। तुम चकोर वह चंद्रवत पीवत अमृत रूप, चकोरवत दृष्टि से रूप का पान कर रहे हैं, सहचरी को देख रहे हैं, आकाश की तरफ देख रहे हैं, सहचरी के दर्शन कर रहे हैं। प्रेम भाव पर तास्तन रसानंद अनूप, साक्षात रसरूपा सहचरी है। तास रूप कैसे कहे आवे, तड़ित चपलवत दर्श दिखावे। जैसे बीजड़ी चमकती है फिर लोप हो जाती है, ऐसा सहचरी का जैसे बीजड़ी का रूप बखान नहीं कर सकते हैं, ऐसे ही सहचरी का स्वरूप अनंत बीजरियों की कांति भी धूमिल हो जाए। कोट काम लावण्य बिहारी, ऐसे बखान नहीं कर सकते। बदत अलौकिक अद्भुत बाणी, सुनत कर्ण कह जात बखानी। अलौकिक वाणी बोली, तो तनक रूप दर्शाऊं, चित के श्रवण सुनो मैं गाऊं। अलौकिक वाणी बोली, पर तुम पे दिव्य दृष्टि करी तब कुछ तुमको सुनने में आया और देखने में आया। मैं उस स्वरूप का बखान नहीं कर सकता हूं, फिर भी तनक मात्र वर्णन करता हूं। कुंदन अनल परस गल जावे, तामे रवि को तेज मिलावे। जैसे कुंदन सोने को अग्नि से गला दो, जैसे सुनार गलाते, और उसमें कई एक सूर्यों का तेज मिला दो उसमें गला के, फिर उसकी चमक कैसी हो जाएगी। ताको सार सार को सारा, फिर उस कांति की, उस चमक की शोभा को सार को सार और सार को सार, ऐसा कुछ रूप सहचरी का था। शाखावत सत्यों निर्धारा, मैं शाखावत न्याय के अनुसार कह रहा हूं। शाखावत न्याय क्या होता है? जैसे किसी बच्चे को बताया जाए, बच्चा रोए कि चंद्रमा हमको, कि चंद्रमा पास ही तो देख, तेरे पास कहाँ देख, पेड़ की बगल में ही है, या, या, या पेड़ की डाल के सहारे देख, चंद्रमा तो बहुत दूर है, अन बहुत दूर है चंद्रमा। लेकिन उस बच्चे को समझाने के लिए कह देते हैं, देख पेड़ की डार के सहारे हैं, देख।
तो ऐसे समझा रहे हैं तुमको, चंद्रमा की दूरी और चंद्रमा की शोभा को जैसे बच्चे को नहीं बता सकते हैं, वो ऐसे ही उनका स्वरूप वर्णन नहीं कर सकते हैं, पर शाखावत न्याय के अनुसार इस तरीके से हम बता रहे हैं, जैसे अंदाज करा रहे हैं, मोटी सी भाषा केवल। तो कैसे बोले, कैसा स्वरूप है सहचरी का? लहंगा रक्त नील सिर सारी, तुमने जो दर्शन किया सहचरी का यह स्वरूप है। लहंगा रक्त नील सिर सारी, लाल रंग को लहंगा है सुंदर, चम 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 कर, और नीली साड़ी ओढ़े हुई हैं। कंचुकी जुगल रंग मिलधारी, कंचुकी नील वर्ण और पीत वर्ण, पीलो रंग लाडली जी को, नील वर्ण बिहारी जी महाराज को, नील पीत दोनों रंग की कंचुकी पहन रखी है। चिकनित चिकुर कुसुम उर्माला, सुंदर केस पासी, और उर्माला सुंदर सुंदर पुष्पों की देदीप्यमान, जिनकी शोभा वर्णन नहीं कर सकते, ऐसी माला पहन रखी है। नूपुर रुणित निगम धुन साला, नूपुरों की छम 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 आवाज, नूपुर रुणित निगम धुन साला, जैसे वेद पाठी वेद निगम आदि को पाठ कर रहे हों एक स्वर होके, ऐसे जो है नूपुरों की रमझम रमझम। भूषण बसन सच्चिदानंदा चिदानंद रूपा, तासु अंग मिल होत अनूपा। भूषण बसन सुंदर सुंदर पहन रखे हैं, लेकिन भूषण बसनों की शोभा भी उनके श्री अंग की शोभा के आगे सब फीकी हो रही है, ऐसा स्वरूप है। बरमरू वाणी कही तुम भूले लख चाव, सहस्री का वरदान मांगो बरमरू। अब तुम दर्शन करने के चाव में अपनी टेक को भूल गए कि हमको नित्य विहार चाहिए, उस बात को ही भूल गए दर्शनों के। पृथक पृथक भावुक भई ताबिद लयो पाओ, अलग अलग भावुक हो गए तुम। कैसे? गंगाधर वात्सल्य लख पावा। गंगाधर जी बोले, जिनका आज नाम गंगाधर है, वो बोले कि ये तो कहीं मेरे पुत्र रूप में हो तो मैं वात्सल्य का आनंद प्राप्त करूं। गुरुजन कि मैं तो इनको दास भाव से सेवा करूं, ऐसा भाव। और जपना भगना भीला दावा निज दिन निरक रह चिचावा। और जपना भगना भीला, ये भी हमेशा हम इनके संग रहें, इनके दर्शन करते रहें, जो सेवा वन की सेवा करते रहें, ऐसे भाव सबके मन में आए। उपजी उरता विदिन बर दीनो, तुम पर परम अनुग्रह कीनो। तुम्हारे मन में जो उपजा, उन्होंने तो कहा वरदान मांगो जो तुमको मांगना है, लेकिन तुम्हारे जैसे जैसे भाव थे, वात्सल्य भाव, दास भाव, जैसे वही भाव उन्होंने तथास्तु, वही सुख मिलेगा। लेकिन सहचरी फिर भी इसी से उनको तृप्ति नहीं भई, क्योंकि अनंत जन्म हो गए। लेकिन अब मेरे दर्शन के चाह में भूल गए मांगना। सहचरी बोली अभी नहीं, चिंता मत करो, और मांगो जो तुमको मांगना है। ये उदार चूड़ामणि है स्वामी जी, जब देने को बैठे तो खजाने को खोल ही देंगे, ये नहीं कि पीछे हट जाएं। ध्यान रखना, ऐसे उदार हैं ये। ये इनके इन प्रकार, चाहे तुम कितने भी मलिन चित्त वाले हो, निरंतर श्री हरिदास नाम जाप करोगे अनन्य भाव से, स्वामी जी, लाडली जी, लाल जी, वृंदावन जी, गुरुजन, ये तुमको बिना अपनाए रह ही नहीं सकते। निश्चित, धोखा नहीं है, धोखा तो संसार में है। मांगे मांगे बोली फिर बानी, संक न करो हो मनमानी। तुम शंका मत करो, चिंता मत करो, मनमानी लो तुम, जो चाहो विचार कर लो ढंग से, अपने मनमानी ले। प्रेम बबस विवश बोले तुम तैसे, तुम बपु लखत रहे हम ऐसे। अब कछु सही सही हृदय में विचार भावना कि हे महारानी जी, हे ललिते जी, हम आपको ऐसे ही देखत रहे सदा, ऐसे ही देखत रहे, ऐसा सौभाग्य। नित्य बिहार लखन प्रण धारो, सो सब तुम तनु माहि निहारो। और तुमने जो नित्य विहार की मांग करी थी, उस सहचरी के श्री अंग में झलमल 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 प्रिया प्रीतम की झांकी, और अंदर ललताजू प्रकट में ललता स्वरूप, और अंदर भी ललताजू और बैठी हैं, प्रिया प्रीतम को लाल लड़ा रही हैं नित्य कुंज महल में। वो सब झांकी तुमको भाई दिव्य, सो सब तनु तुम तनु माय निहारो।
तुमरे पद कल कमल परागा, हम मन मधुकर उर अनुरागा। छिन छिन प्रत तुमरे गुण गामे, सब सुकृत को ये फल पामे। आपके श्री चरणों में हमारा अनन्य अनुराग हो। तुमने फिर ये मांगा, आपकी इसी छवि के दर्शन करते रहें, आपका अखंड अनव्रत हमको संग प्राप्त हो। नित्य विहार मांग लिया, जो स्वरूप हम जो देख रहे हैं नित्य विहार के दर्शन, यही हमको चाहिए। भूल में पड़ रहे थे, लेकिन अपनी कृपा करके वो स्वरूप, जैसे कोई बच्चा पहले से कुछ और मांग रहा हो और फिर और कुछ मांगने लग जाए, तो कई बार माता पिता एक उस चीज को दिखा देता, हाँ यही चाहिए, हाँ यही चाहिए, ऐसे देखा है ना, हाँ ऐसे ही श्रवण नियंता श्री ललिता जी प्रिया प्रीतम को भी सुख देने वाली हैं, हृदय रस रूपा सहचरी हैं, उनको मनमानी वरदान दिया। तुमरे अनुगत है रहे सर्व सुखन को सार। आपके अनुगत है कि आपके निदर्शन करते रहे, समस्त सुखों का सार है। जो प्रसन्न हम पे लखें नित्य विहार अपार। हम पे प्रसन्न है तो जो निर्बद नित्य विहार है सर्व दुर्लभ, वो चाहिए हमको, जो अभी आपके श्रीअंग में झलमला रहा था, यही चाहिए। सुन सुन बचन सहचरी बोली, लखे अनन्यता सब विद खोली। मोह अनुगत को सुनो विचारा, ताते पावो नित्य विहारा। मेरे अनुगत होने का फल यही है कि उन्हीं को नित्य विहार मिलता है। ऋषियों, मेरे अनुगत जो होंगे, यह स्वरूप तज फिर तन धरी हो, वृंदा विपिन प्रगट बपु करी हो। इस ऋषि शरीर को छोड़ के फिर वृंदावन धाम में निकट में और तुम दोबारा शरीर धारण करोगे। गोवर्धन मुख सुन उपदेशा, तजी हो कर्म धर्म लवलेसा। भगवान श्री कृष्ण जी के ही स्वरूप गोवर्धन जी के अवतार श्री आसदेव देव जी के मुख से सुन के और तुमको अपने स्वरूप की और मेरी स्मृति होगी। ये सहचरी ने कह दिया, गुरुदेव के मुख से सुनोगे उपदेश तब तुमको ये उपजेगा। आगे रसिक अनन्य धर्म मदि पगी हो, प्रेम भक्त जो गुरुपद लगी हो। रसिक अनन्य धर्म का पालन करोगे और गुरु के चरणों में अनुराग करोगे। हम तुम मिलन कथा सुन पइयो, अपनो बप सुध कर सिर नइयो। हमारे तुम्हारे मिलन की कथा गुरुदेव कृपा करके तुमको बताएंगे और तुमको फिर बहुत सुख प्राप्त होगा।
तब तुमरे घर में अवतरी हूं, जोर भावता सुविध करी हूं, तुम्हारे घर में मैं प्रकट होंगी और तुम्हारे हृदय में जो भाव है सब पूर्ति होगी तुम्हारी। भाव प्रीत मूरत बन नारी, सोय होई मोर महतारी। साक्षात भाव और मूरत की स्वरूप तुम्हारी माता होंगी, यानी मेरी महतारी, मेरी महतारी होंगी, मेरी माता होंगी, भाव और प्रीति का स्वरूप। जैसे अब तुम लखत हो त्यों लखी हो मम रूप। जैसे अब देख रहे हो स्वरूप की झांकी, ऐसे मेरे रूप को तुम तब देखोगे। ये कहा सहचरी ने। जुगल मंत्र धुन सुनत ही बढ़िए भाव अनूप। जुगल मंत्र या विद सहचरी कर माना, भई छिनक में अंतर ध्याना। जुगल मंत्र और दे दिया। पहले गोपाल मंत्र जाप किया, लेकिन अब सहचरी ने निज मंत्र दिया है नित्य विहार प्राप्त होने का। यह विध सहचरी कर सन्माना, भई छिनक में अंतर ध्याना। सहचरी छिन भर में अंतर ध्यान हो गई। उपजो बिरह उदत्यत प्रीति, प्रेम विवश बहु कीन विनीति। अब प्रेम उपजा हृदय में, सहचरी के दर्शन की लालसा, अत्यंत प्रगाढ़ लालसा, और युगल मंत्र को जाप। जब तक श्वास शरीर में रहे तब तक सहचरी के वचन और सहचरी के दर्शनों का ही चिंतन मनन। तब ये शरीर छूटा और यहाँ वृंदावन में, वन में, राजपुर में तुम्हारा जन्म हुआ और तुम पांचों ने हमको गुरु स्वीकार किया। शनाढ्य ब्राह्मण श्री गंगाधर जी, क्षत्रिय वंश में जपना भगना भीला, तीनों क्षत्रिय और गुर्जन जी और गंगाधर जी ये ब्राह्मण दोनों। जहां स्वामी जी का अवतरण हुआ ब्राह्मण कुल में। गंगाधर घर चित्रा बामा, भाव प्रीत को बपु सुखधामा। गंगाधर तुम्हारे घर में जो चित्रा जी हैं वो साक्षात भाव प्रीति की मूर्ति हैं, वो स्त्री नहीं है, भाव प्रीति की साक्षात विग्रह है, तभी तो स्वामी जी का अवतरण होगा।
ताशूद्र सहचरी तनु धरि हैं, तुमरे सकल मनोरथ करी हैं। वाके उदर से सहचरी प्रकट होंगी और तुम्हारे सारे मनोरथ पूर्ण होंगे। गंगाधर जी को सब पांचों को समझा रहे हैं। एक वर्ष के अंदर ही रसिक अनन्य अनूप एक वर्ष के अंदर ही प्रकट होंगे। हम तुमसे जो कहा है वह वस्तु का अवलोकन करके अत्यंत सुख में पक जाओगे, शांति में पक जाओगे। याविद रूप तुम्हारो जानो, धर विज्ञान विवेक पछानो। इस तरीके से तुम पांचों का ये स्वरूप है। समझ में आया? गुरु मेहरबान तो चेला पहलवान। तुमरी कृपा परमित छाई, ताते हम करें बड़ाई। तुम्हारी कृपा, चेलंत कह रहे हैं, तुम्हारी कृपा चारों ओर छाई भई है, अब तुम्हारी कितनी बड़ाई करें तो वो भी थोड़ी। सुन गुरु बचन रचन अति भारी, पूरब क्रिया भई सुध सारी। गुरुदेव कैसी कृपा में बचन, सारी क्रिया, तपस्या का ध्यान, सहचरी के दर्शन का ध्यान सब उदित हो गया, ज्यों के त्यों सुध आ गई, पूरी सुध पूर्व जन्म की आ गई। हाँ बिल्कुल ठीक, गुरुदेव जी ने कहा है सत्य है। श्री गुरु रूप तत्व मन आयो, बीर बीर सिर चरण नवायो, धन्य धन्यापन पो मान्यो, स्वयं स्वरूप सकल और जान्यो। आयो सुले निज पुरुष सब आए, चित्रा ते गुरु बचन सुनाए। निज स्वरूप ताकौ सुध आयो, आनंद पुलक नीर द्रग छायो। गुरुदेव को प्रणाम करके गुरुदेव ने अपना हस्तकमल भी शीश पे फेरा तो अपने स्वरूप का सब ज्ञान हुआ उनको, पूर्व सब याददाश्ती हो गई। इसके बाद गुरुदेव को प्रणाम करके और समझ के अपने घर के लिए प्रस्थान किया। वहां जाके सारा वृतांत चित्रा माता को सुनाया। चित्रा जी के सुनत बचन प्रफुल्लित बदन सदन जान सुख हेत, अतु छावर मैं बड़ो मान उदर रस खेत।
ऐसे सुंदर वचनों को सुन के उत्साह, एकदम उत्साह श्री चित्रा जी के भयो। अति उत्साह और में बढ़ो मान उदर रस खेत। अपने उदर को साक्षात ये समझ के ये तो रस का खेत है, यहां से रसिक राज प्रकट होंगे मेरे उदर से, मेरे को नित्य निमित्त बना के, तो अति आनंद में छा गई। भाव गर्भ धारण चित आयो, तब ते तेज चंद्रवत छायो। गुरुजी के वचनों में विश्वास करके और जैसे जैसे बताया पांचों ने, इस तरीके से हमने गुरुदेव के मुख से सुना और हमको भी अपने स्वरूप की स्मृति हुई। उन्हीं भावों को भाव से ही कि हाँ मेरे गर्भ में और रस रूप आएंगे, संयोग नहीं, भाव से ही गर्भ विराजमान, भाव से। मुदित भईपुर के नर नारी, संपत सहज उदित विद सारी। अनुपम तेज दिन पे दिन चित्रा माता का जब ते सुना भावरूप गर्भ धारण, और तब से अनुपम तेज सब दर्शन करते करते चित्रा माता के थकित नहीं हो, धन्य हो। सुफल फल तरो धर प्यारी, सुरभि सौरभ पै अधिकारी। ताप त्रिविध चर अचर निवारी, सब जन भय भक्ति अधिकारी। चारों तरफ आनंद ही आनंद छा गया चारों तरफ, क्योंकि चित्रा माता के उदर में महाप्रेम स्वरूप आ रहे हैं। दृढ़ अनन्य नाहिन व्यभिचारी, संत चरण लखी सुखकारी। अनन्य भाव अपने आप ही अपने आप सबके अंदर जागृत हो रहा है, इष्ट के प्रति अनन्य भाव, और सुख ही सुख चारों तरफ, चारों दसों दिशाओं में सुख ही सुख दिख रहा है। दुखित न को सकल सुख रूपा, निर्मत्सर पर निरख अनूपा। आपस में कोई मत्सरता नहीं, प्रेम भाव, और कोई दुखी नहीं है, सब सुख ही सुख चारों तरफ। रोग नहीं है कोई भी, निरोग है। आमय रहत रूप की राशि, गुरुद्वज संत वचन विश्वासी। और गुरु संतों के वचनों में विश्वास बढ़ता जा रहा है सबका दिन रात। ऐसी चारों तरफ स्वामी जी की कृपा से ऐसा देखने को प्राप्त हो रहा है।
बचन मिष्ट तन पुष्ट सुठ सुष्ट सकल गुण धाम, त्यक्त कष्ट भ्रम नष्ट गत इष्ट लगन सब जाम। मीठे वचन, पुष्ट शरीर तन और सब तरीके से गुण के धाम स्वरूप, सारे कष्ट जाते रहे, भ्रम का निवारण हो गया, इष्ट की लगन में रात और दिन बीत रहे हैं। खलवत कठिन कृपणता त्यागी, लेत न तनक देत बड़ भागी। जो कृपणता थी, जो कंजूसपन था, वो सब त्याग दिया, उदार चित्त हो गया सबका। जो कुछ मांगे सब कुछ देने को तैयार हैं सबके सब चारों तरफ। हरि गुरु बरह रहे तोर लागी, नवदा भक्ति करत बुद्धि पागी। अब तो हरि के प्रति और गुरु के प्रति अधिक प्रेम बढ़ता चला जा रहा है सब ब्रजवासी जनों का आसपास। अधिक प्रीति युगल में अनन्य प्रेम। दृष्टिउतंग कृष्ण गुण जागी, जो विवेक अद्भुत बैरागी। राधा कृष्ण के श्री चरणों में अद्भुत प्रेम होता जा रहा है। बसत साधुत सह सुख पाई, सुनत सकल मुख अमित बड़ाई। साधु संत भी प्रशंसा कर रहे हैं गंगाधर जी की और पांचों की, अपने आप ही अपने आप सहज ही। इस तरीके से चारों तरफ आनंद छा रहा है। घेर रहे पुर की सब बामा, क्रीड़त रमा रहे ते ठामा। अब पुर की समस्त नारियां, गोपियां, राजपुर की, वृंदावन की, चित्रा माता को चारों तरफ से घेर के रखती हैं। अति सौंदर्य बढ़ता ही चला जा रहा है चित्रा माता। गोपेश्वर तरुणी सहत रहत भेष धर बाम, चित्रातन चितवत चहत तजतन छिन पल जाम। और एक बात क्या, गोपेश्वर भगवान श्री भोलेनाथ शंकर जी कैलाश पर्वत को त्याग के और पार्वती जी को भी संग लेके और यहाँ ब्रज गोपियों का रूप धारण करके चित्रा माता की सेवा में रह रहे हैं। स्वामी जी के दर्शन के लिए, स्वामी जी को खिलाने के लिए। ऐसे अद्भुत चित्रातन चितवत चहत, हमेशा हमेशा उनके दर्शन करते करते थकित नहीं हो रहे हैं गोपेश्वर जी और उमा जी। बीठल पिता बहन के पासा, सेवन करत मान मन दासा। बीठल विपुल देव जी के पिताजी गुरुजन अपनी बहन के ही पास रहते हैं, बहन चित्रा माता है।
गुरजन जी स्वामी जी महाराज के वैसे मामा लगते हैं और के छोरा श्री बीठल विपुल देव जी, दोनों भाई भाई इस तरीके से। लेकिन महल की निधि है, कैसे भी प्रकट हो जाए बात अलग है, लेकिन ये दोनों महल की निधि। गिनत रहत छिन छिन प्रतिश्वासा, दर्श आस क्यों हो तू उदासा। बीठल विपुल देव जी महाराज पांच वर्ष के हो गए, छोटे से ही बालक हैं। या विध सुखित मास दस बीता, प्रगटे मूल अक्षरातीता। दस महीना बीत गए ऐसे ही करके आप प्रकट होने की बारी, जो अक्षरातीत हैं, गुणातीत हैं, और वो प्रकट होने को। सो सुन शिष्य तास छिन रीति, सत्य वचन धर सत्य प्रतीति। भादों शुक्ल अष्टमी आई, पुर की बाम सुष्ट बन धाई। भादों शुक्ल अष्टमी, जिस दिन राधा रानी का प्राकट्य हुआ करीब पांच हजार वर्ष पूर्व, लेकिन अब यहाँ ललिता जी का प्राकट्य ये पांच सौ चौवालीसवां साल है। अब के पांच सौ चौवालीसवां आविर्भाव महोत्सव मनाया जा रहा है। श्री स्वामी जी महाराज को प्रकट पांच सौ चौवालीस साल हो। चित्रा चौदस बैठी ऐसे, शोभित शशि उड़गन संग तैसे। चित्रा माता के चारों तरफ और पुर की नारियां ऐसे जैसे चंद्रमा के आसपास तारागण शोभा दे रहे हैं, उस तरीके से सब जो है विराजमान है। बाहर नर गंगाधर संगा, प्रिया जन्म सुध करत उमंगा। और बाहर क्योंकि राधाष्टमी को समय है, प्रियाजू के गुण गा रहे हैं गंगाधर जी और सब ब्रजवासी मिलके उनकी बधाई गा रहे हैं। कर कर अद्भुत विमल सिंगारा, संत विप्र लख भय उदारा। सुंदर सुंदर श्रृंगार करके उत्साह उत्सव मना रहे हैं। और उत्सव के ही बीच में सब सारन के सार ललिता स्वरूप स्वामी जी महाराज भी अवतरित हो रहे हैं। सुंदर वाम सुधाम षण गावत मंगल गीत, प्रिया जन्म को अनुकरण कर मृदु बदत विनीत।
सभी जो है मंगल गीत गा रही हैं, बधाई गा रही हैं प्रियाजू की, प्रिया जन्म की, राधाष्टमी। वैसे ही मंगल उत्सव हो रहा है और मंगल उत्सव में ही और महामंगल उत्सव। स्वामी जी का अवतरण। निज गृह ते चित्रा ढिंग आई, बंदी जन जो करत बड़ाई। अपने अपने घर ते सह सुबह चित्रा माता के पास आ गई। गावन लगी सकल ब्रजवाला, आवे दिन मध्यान्ह सुकाला। सभी ब्रजवाला गायन कर रही हैं, प्रिया जी के गुण गा रहे हैं। मध्यान्ह समय यानी करीब बारह बजे के समय ही स्वामी जी महाराज प्रकट भये। मध्यान्ह सुकाला। गावत जन्म चरित सुठवाला, चित्रा चली सैन की साला। चित्रा माता अपने शयन भवन में चली। शिव पार्वती सुतन धर बामा, बैठे प्रथम करत विश्रामा। अब पार्वती जी और भगवान शंकर भेष बदल के गोपी भेष बना के सेवा कर रहे हैं पहले से पहले, और शयनशाला के पास वहीं बैठे हैं दोनों के दोनों, और बीठल विपुल देवजू महाराज भी बैठे हैं वहीं। चित्रा पौड़त भई प्रजंका, बीठल से प्रति हसत निशंका। चित्रा माता जब पर्यंक पे पौड़ गई तो बीठल विपुल देव जी महाराज भगवान शिव की तरफ देख के हंस रहे हैं कि अब वो समय आने वाला है, वो घड़ी आने वाली है कि हमारे प्राणधन प्रकट होंगे। क्योंकि स्वामी बीठल देव जी महाराज भी महल की सहचरी हैं, उनको मालूम है पहले से पहले उनको लाल लड़ाने के लिए पहले से ही आगे रससागर हैं। बोलत विमल परस्पर वाणी, राधा कृष्ण चरित्र रसानी। चर्चा कर रहे हैं राधा कृष्ण की भगवान शंकर पार्वती जी। आज आनंद उदित सहज है आयो, भवन प्रकाशता छिन छायो। अब विशेष क्या हुआ, अपने आप इस उस भवन में जहां शयनशाला में जहां चित्रा माता पौड़ रही थी, और वहां भगवान शंकर पार्वती जी भेष बदल के बैठे हैं और बीठल विपुल देव जी ये तीन बैठे हैं। चित्रा माता तो है। तो सहज ही अपने आप प्रकाश छा गया भवन में। भाव प्रीत मिल प्रेम अनुपा, सुचित्रा को स्वयं स्वरूपा। चित्रा माता जी का स्वरूप था भाव और प्रीत मिलके अनूप स्वरूप, बड़ा दिव्य स्वरूप, सहचरी स्वरूप चित्रा माता। सुचित्रा को स्वयं स्वरूपा, सुस्वरूपता छिन धर्यो अद्भुत रहित विकार, विकार रहित स्वरूप प्रकट हुआ चित्रा माता का। संसारी देह नहीं रही वो चित्रा माता की।
एकदम दिव्य स्वरूप। भगवान शंकर और ये वो भी चकित रह गए चित्रा माता के दर्शन करके, धन्य हो, प्रणाम करने लगे। ऐसा स्वरूप। तास मध्य सहचरी प्रगट भई तत्व सुखसार। चित्रा माता के श्री अंग से सहचरी के श्री अंग से सहचरी प्रकट भई। समझने की बात है, सहचरी से चित्रा माता सहचरी स्वरूप दर्शन हो रहे हैं, भावप्रीत की साक्षात मूर्ति है। और चित्राजू के श्री अंग में से सहचरी ही पौने पंद्रह वर्ष की चित्रा माता दिख रही है उस समय, और पौने पंद्रह वर्ष की सहचरी उनके श्री अंग से प्रकट भई। दूसरी तास मध्य सहचरी प्रकट भई तत्व सुख सार, सभी तत्वों का सुख का सार स्वरूप। मध्य किशोर अवस्था धारी उपमा निरक अपरमित हारी मश। नवोन्नत किशोर अवस्था। प्रथम दर्श दीनों सो शोभा छिन छिन उठत रूप के गोभा। भूषण बसन सच्चिदानंदा सब मध्य सबते परम सुछंदा। कैसा अद्भुत स्वरूप है सहचरी का, भूषण बसन भी सच्चिदानंद स्वरूप है, अद्भुत रूप है सहचरी का। ललिता जी प्रकट वही है ना। बोलो ललिता महारानी जी की जय, स्वामी हरिदास जी महाराज की जय हो। रसकन के प्राण धन। वृंदावन झलकत और भारी, तामे दर्शत नित्य बिहारी। सहचरी के श्री अंग में वृंदावन नित्य निकुंज वृंदावन दिव्य झलमल झलमल, और वामे ललिता जी की गोदी में प्रिया प्रीतम। वृंदावन झलकतुर भारी, तामे दर्शत नित्य बिहारी। नित्य बिहारी में सब कुछ आ गए, बिहारी बिहारन सब कुछ झलक रहे हैं, श्रीअंग में झलक रहे हैं। रोम रोम में ललिता जी के रोम रोम में बिहारी बिहारन, इन रसिकन के रोम रोम में बिहारी बिहारन की अद्भुत झांकी होती। तिन संग और आपनो रूपा, निज अनुगत सहश्री अनुपा। तिन संग और रू आपनो रूप, यानी बिहारी बिहारन के संग अपना भी ललिता जी का एक तो प्रकट स्वरूप देख रहे हैं, एक उनके संग भी देख रहे हैं। ये है दिव्यता, नित्यता। संपत्ति सकल अमल सुखकारी, शोभित त्यों त्यों नित्य बिहारी। श्री शिव सह तुमा सुख लीनु, बीठल वाल व्रत पीनु।
श्री शिव सहित उमा जी ने सुख लिया दर्शन का, परम दर्शन का, और बीठल देव जी महाराज ने सुख लिया। शिव मन कर न सकत निर्धारा, स्तुति करत भई तत्सारा। भगवान शंकर जी ज्ञान शिरोमणि हैं, लेकिन इस स्वरूप का कुछ निर्धार नहीं कर पा रहे। दर्शन करके आनंद में तो छा रहे हैं, लेकिन कुछ भी निर्णय नहीं कर पा रहे हैं कि ये नित्य दिव्य स्वरूप ये ऐसा अब तक कभी देखने को ही नहीं मिला, ये क्या स्वरूप है। इसलिए समझ से परे, यही तो बात है। नेत कहें सब वेद पुराण धने मुन ध्यान थके मन जातना, शंभु मुरार जपे मुखचार बिना अधिकार बिहार समातना, नित्य नवीन धरे तन तीन बड़े रसलीन प्रवीण अगातना, है सुखदान परिये बान पिए जल श्री हरिदास के हाथ। तो नेत कहें सब वेद पुराण धरे मुन ध्यान थके मन जान। अगली पंक्ति में शंभु मुरारी जपे मुख चार, शंभु भगवान शंकर, मुरारी भगवान विष्णु और ब्रह्मा जी, बिना अधिकार बिहार समाप्त, इनका प्रवेश नहीं है, इसलिए निर्णय नहीं कर पा रहे हैं। भगवत रसिक जी महाराज कहते हैं, अगम अगोचर निगम ते बीठल क्यों स्वरूप, विठल विपुल देवजू ने विशेष स्वरूप की झांकी की है। नायसी जो जोर कर जान रसिक मन भूप। श्री बीठल विपुल देव जी महाराज ने समझ के कि रसिकों के भूप हैं, राजा हैं, ये रस रूप हैं, प्रिया प्रीतम के हृदय रस रूपा सहचरी है, ये सब उन्होंने निर्णय। चित्रा भई प्रथम ही जैसे सहचरी बालक बप धरे तैसे। अब देखते देखते चित्रा माता पहले जैसे स्वरूप में हो गई, जो सहचरी स्वरूप था वो छिप गया, पहले स्वरूप में हो गई। और जो दूसरी सहचरी ललिताजू प्रकट भई, ललिताजू एक छोटे से बालक के रूप में स्वामी हरिदास जी महाराज छोटे से। बोलो स्वामी हरिदास जी महाराज की जय। आज प्रेमी जनों, हम सब दासों के प्राण आराध्य स्वामी जी महाराज का अवतरण दिवस है, आविर्भाव समारोह।
तो ये बड़ी खुशी की खुशी की प्रसन्नता की, परम प्रसन्नता की बात है। यहाँ तो सब मनी रहे वृंदावन धाम में, लेकिन आप लोग बाहर रह रहे हैं जहां भी प्रेम से खूब बढ़िया बढ़िया पदार्थ बना के बिहारी बिहारन का भोग लगा के स्वामी जी की बधाई गाओ। श्रृंखला जी में एक से नौ पेज पे हैं, प्रगति श्री ललित ललित ललित। पेजों का अंतर भी हो सकता है श्रृंखला के अंतर पे। तो यहां से फिर बधाई गायन करो, प्रेम से अनुराग से लाड़ लड़ाओ। आज भी कर सकते हैं, कल भी कर सकते हैं, कई दिन तक भी बधाई स्वामी जी की गायन कर सकते हैं। इस तरीके से स्वामी जी महाराज का अवतरण हुआ। कीनो शब्द बालवत बानी, अरबक भयो सब है ये जानी। बालक की तरफ शब्द भयो, हाँ बालक, हाँ सबने समझ लिया हाँ बालक हुआ है, बच्चा हुआ है, बेटा हुआ है। प्रसन्नता छा गई। बाम गान तज सबे सिहानी, जो बाम प्रेम से गीत गा रही सब एकदम प्रफुल्लित हो गई, खुशी सभी गोपियां नारियां ब्रजवासिन सब प्रसन्न हो गई। निज सुतवत उत्सव विद ठानी, अपने निजी पुत्र की तरह समस्त ब्रजवासिन ने, राजपुर की ब्रजवासिन, वृंदावन में जो भी रह रहे, सबने उत्सव किया। घर घर प्रति मंगल मिल गायो, ऐसे आप भी उत्सव करो स्वामी जी का भैया भाव से। घर घर में मंगल गीत गाए जा रहे हैं, बधाई जाए गाई जा रही हैं। जैसे सकल भवन सुत जायो, ऐसे मानो सभी घरों में बेटे का जन्म हुआ है। क्या जपना भगना भीला जानी, गंगाधर कह धूप बधानी। याचक आए, उनको दान दिया जा रहा है, सेवा की जा रही है संत ब्राह्मणों की सबकी, है मनमानी लुटा रहे हैं प्रेम से। ऐसा बृहद उत्सव। सब मिल गुरु पे गए परे दंडवत पाए। पांचों के पांचों श्री गुरुदेव के पास पहुंचे, साष्टांग दंडवत करी। सकल क्रिया विधिवित कही गंगाधर सकुचाए। सारी बात सकुच सकुचाते भये और सारी बात कही कि महाराज आपने जैसे कहा था ऐसे ही जन्म हुआ है पुत्र का। गुरुजन कहत भयो कर जोरी, बचन मिष्ट आनंद रस बोरी। बतत भय श्री मुक्ते बानी, सो सुत प्रगटो सब सुखदानी। आज धीर उठता छिन धाये, गंगाधर के घर चले आए। आज दे दीजू महाराज गंगाधर जी के तुरंत सुनते ही देरी नहीं करी गुरुदेव ने, क्योंकि सबके सुख राशि नवेली प्रकट भई, स्वामी जी प्रकट भई, देरी का काका वो सामान्य बालक थोड़े ही हैं। तो गुरुदेव सामान्य बालक हो तो गुरुदेव को कोई जाना जरूरी थोड़ी होता है, लेकिन ये तो सब गुणों की खान, सब सुखों को सार स्वरूप, स्वयं हरि स्वरूप, बिहारी बिहारन की हृदय रसरूपा सहचरी प्रकट हुई। उनके दर्शन के लिए अंतरंग भाव क्या, उनके दर्शन के लिए श्री गुरुदेव भी उच्चास आस धीर उठता छिंधाए गंगाधर के घर चले आए। आज देव जी महाराज श्री गुरुदेव गंगाधर जी के यहाँ आए निधवन जी से चल के। उच्चासन पर जाए विराजे, सब विध अखिल मनोरथ साजे। ऊंचे आसन पर विराजमान किया, सब प्रकार से मनोरथ पूरे हो गए। गुरुदेव जी भी आए और हरि स्वरूपा भी आए, सब कुछ मनोरथ। दर्शन कर नर नार आए, प्रिया जन्म सब गुण गाए। धूप दीप आरती उतारी, चरण पखार छिरक घरबारी। धूप दीप से आरती करी, चरण धोए, अपने घर में छिड़के, चरणामृत पिया गुरुदेव का। दध घृत वसन द्रव्य शुभ लाए, आस धीर को भेंट चढ़ाए। नाना प्रकार की भेंट आज देव जी महाराज के चरणों में चढ़ाई। पुत्र लाए पायन तर डारो, गुरु उठाए अपने उर धारो। पुत्र को लाए के गुरुदेव जी के चरणन में डाल दिए। ले महाराज आपको धन है। ऐसा ही होता है जहां प्रेमी जन भक्त जन होते हैं, वैष्णव जन रसिक जनों के चाणे हुए उनके अनुगत जन होते हैं, दास ग्रस्त में भी होते हैं। पुत्र का जन्म हो, थोड़ा सा बड़ा ही हो जाए तो गुरु चरणों में लाके रख देते हैं, कंठी संस्कार कराते हैं, दस पंद्रह दिन का ही करा देते हैं। ये तो स्वामी जी महाराज तो खैर स्वामी जी हैं, वो तत्क्षणी चले आए, लेकिन पंद्रह हो, दिन का होने के बाद ही कंठी संस्कार अथवा सवा महीने का कंठी संस्कार करा देते हैं और इस तरीके का अपना माता पिता पूर्ण करते हैं। वैष्णव रीति और वृंदावन, ब्रज वृंदावन की जो सत्संगी रीति है, जो सत्संग में रहते हैं उनको पता है इस बात का। देरी का काम नहीं, बच्चे को जो है शरण करा देते हैं गुरुदेव इस तरीके से। जो भी उत्सव होते हैं, चाहे जन्म हो चाहे और कोई कार्यक्रम, वो गुरु आज्ञा से गुरु शरण में ही होते हैं। ऐसा हमने देखा है यहाँ। पट प्रसाद कंठी दई चित्रा कू निज जान, उन अरबक गुरु कूदयो इन लीनो सुकुमान।
प्रसादी, कंठी, वस्त्र चित्रा को और पुत्र को गुरुदेव के चरणों में, और गुरुजी ने अपने हृदय से लगा लिया पुत्र को। और फिर गुरु बालक अपनों कर लीनो, पालन काज उलट फिर दीनो। फिर पुनः चित्रा माता को दे दिया बच्चा बालक स्वामी जी महाराज को कि ये पालन के लिए तुम्हारे लिए दे रहे हैं, पालन के लिए। जब बड़ा हो जाएंगे ये हमारे पास ही आ जाएंगे, पालन कुछ दिन तुम करो। विदा हो आसन पर आए, घर उत्सव कर हरि गुण गाए। या प्रकार वहां से सब तरीके का सम्मान प्राप्त हुआ गुरुदेव को, और फिर अपने आसन पर निधवन जी में आ गए और वहां उत्सव हो रहा है अब खूब धूमधाम से। बधाई तो आज प्रातःकाल खूब गाई रसिक संतों ने, करीब करीब सवा दो घंटा बधाई गायन हुआ सुबह। फिर संतों की भक्तों की प्रसादी हुई आज का है, तो दो एक बधाई समाज श्रृंखला लाओ, दो एक बधाई आप गायन नहीं थोड़ा सा गुनगुना लो जिससे कि मन जो है उसमें रम जाए थोड़ा। तो स्वामी जी महाराज का अवतरण प्रेमी जनों सारी लीला भाव की है। आप जहां भी हैं जैसे भी हैं, लेकिन मन में ये रखोगे कि हमारे प्राणाराध्य स्वयं युगल को सुख दाता स्वामी हरिदास जी महाराज का अवतरण हुआ और हम प्रसन्नतापूर्वक उत्साहपूर्वक उत्सव मनाएं। वृंदावन में ही सम्मिलित होते हैं तो, तो कहना ही क्या, ये इनके इन प्रकार। इसके अलावा अपनी अपनी कुटियाओं पे ही वहां यहाँ नहीं आते, सम्मिलित नहीं हो सकते हैं, अभी बताया तो वहां भी ये सब उत्साह होता है ना, वस्तु से लगन होती है, तब ये भाव जागृत होते हैं जो सत्संगी होते हैं। नहीं तो अपने स्वार्थ परता में ही अपने बच्चों का जन्मदिन तो खूब मनाएंगे, अपना जन्मदिन खूब मनाएंगे, लेकिन अपने प्राणाराध्य का जन्मदिन, उनका प्राकट्य दिवस, उसको पता ही नहीं कब होगा, कैसे करें, जानकारी नहीं है। जानकारी कहाँ हो? जानकारी तुमको विषय सागर की है ना, रस सागर की जानकारी कहाँ होगी? ये बात भैया अपने को सुधारिए, सुधारिए।
एक से नौ पेज पे है। प्रगति श्री ललित ललित ललिते, पहला पद ललित किशोर देव महाराज ने लिखा है। पहली साखी है ललित प्रिय हरिदास जू नित्य केल सुखदान, कुंज बिहारिन लाडली प्रगति रस की खान। ये ललित प्रिय हरिदासी जू जो नित्य केली की सुख की दाता हैं, कुंज बिहारिन लाडली साक्षात कुंज बिहारिन लाडली हैं, ये रस की खान हैं, रस सिंधु हैं, ये जो प्रकट भई हैं। प्रगति श्री ललित ललित ललिते, या को भाव गुरुदेव बताते, तीन बार ललित ललित ललिते प्रगति, यानी श्री ललिताजू तो प्रकट भई हैं, संग जो है बिहारी बिहारिन भी प्रकट भये हैं, पर वो तुमको देख नहीं रहे हैं। ललिता जी की कृपा से ही देखेंगे, गुरुदेव जी की कृपा से तीनों के तीनों ही प्रकट भये हैं, क्योंकि स्वामी जी के बिना प्रिया प्रीतम रह नहीं सकते। एक ललिता जी के बिना अलग कैसे दिख नहीं रहे हैं तुमको। जब स्वामी जी के चरणों का चिंतन करोगे भाव से, प्रिया प्रीतम गोदी में बैठे हुए दिखेंगे। बात ही महाप्रेम अद्भुत रस छाकी गुण निध सुख सलिते, प्रियालाल को लाड़ लड़ावत उमग उमग मिलते। श्री हरिदासी जो रसिक शिरोमन कुंज केल कलते। श्री हरिदास दो बधाई गालो। हमारे स्वामी शिरोमणि आए और श्री हरिदास महलते प्रगटे, अत भली भई श्री ललित प्रगटी। हाँ। स्वामी शिरोमन आए हमारे, स्वामी शिरोमन आए, स्वामी शिरोमन
आए हमारे, स्वामी शिरोमणि आए।
अति आनंद भरे सुख राशि, अति तेरी हाँ हो, अति आनंद भरे सुख महाप्रेम झर लाए, हाँ महाप्रेम
आनंद राशि, प्रेम झर लाए।
हाँ अति आनंद भरे सुख राशि, महाप्रेम झर लाए। स्वामी शिरोमन आए हमारे, स्वामी शिरोमन आए।
श्री रसिक शिरोमणि परम प्रीति सो रस। सब बोलो भैया सब लोग। प्रीति सो हंसे हंस के बतराए, हाँ हंसे हंस
के बतलाए
श्री रसिक शिरोमणि परम प्रीति सो हंसे हंस
बतलाए
श्री ललित किशोरी की जो जीवन ललित तेरी हाँ श्री ललित
ललित किशोरी
की जो जीवन कुंज केल दर्शाए, कुंज के
केल दर्शाए ललित
किशोरी की जो जीवन कुंज केल दर्शाए, हाँ स्वामी शिरोमणि
हमारे स्वामी श्री
हरिदास महल ते प्रगटे विपुल निशान बजाए, जो अद्भुत प्रेम दी, अद्भुत प्रेम हो अद्भुत प्रेम दियो ते नहीं, जे जे शरणे आए जो हाँ जे।
शरण आए
हाँ अद्भुत प्रेम दियो को जे जे शरणे आए जो श्री हरिदास महल ते प्रगट।
नहीं न तान बजाए
श्री विपुल बिहारिन दास सरस के भय मनोरथ भाए, जो श्री विपुल दास सरस के भय मनोरथ भाए। नागरी नर हरिदास रसिक वर नागरी श्री नागरी
दास रस कवर
सबके सिराए जुआ सबके
नागर नर हरिदास रस कवर
सबके सिराए जो श्री हरिदास महल ते प्रगटे विपुल निशान।
बजाए।
अति भली भई ललित जो प्रगटी भाग्य हमारे जागेरी। बिहारी अब मिले हैं एरिहा अब मिले हैं पिय कुंज बिहारी, रोम रोम अनुरागी हाँ रोम।
राम राम अनुराग।
गेरी हाँ अब मिले हैं पिय कुंज बिहारी, रोम रोम अनुराग। अति भली भई नित ललित प्रगति भाग्य
हमारे चाहे
चितवन हसन लसन सुख राशि चितवन। हो चितवन लसन सुख राशि खेल रस पागेरी काम।
काम के काम के
श्री हरिदास रसिक के जीवन श्री
हरिदास
हो श्री हरिदास
के जीवन
हसी हसी कंठन लागे हाँ हसी हसी कंठन। हाँ श्री हरिदास रसिक के जीवन हस हस कंठन लागे। अति भली भई भाग्य हमारे जागे। ललित ललित ललिते प्रगट श्री ललित ललित ललिते। महाप्रेम अद्भुत रस छाती महाप्रेम छाती गुण निध सुख सलते प्रगटे गुण निध सुख सलते। महाप्रेम अद्भुत रस छाती गुण निध सुख सलते। ललित ललित ललिते प्रगटे ललित ललित
ललिते
प्रिया लाल को लाड़ लड़ावत उमगी उमगी मिलते प्रगति प्रिया लाल को।
ललित
उमगी उमगी मिलते प्रगट श्री हरिदास रसिक शिरोमन
श्री हरिदास
श्री हरिदास रसिक
शिरोमणि।
कुंज केल कलते प्रगति कुंज केल प्रगति श्री हरिदास रसिक शिरोमन कुंज केल प्रगति।
प्रगति ललित ललित प्रगति श्री ललित ललित ललित।
हाँ श्री हरिदास रसिक शिरोमन कुंज केल कलते प्रगति ललित ललित ललित। ललित ललित ललित। स्वामी जी महाराज की जय, बिहारी जी महाराज की, वृंदावन चंदू की, गुरुदेव जी महाराज की, समस्त रसिक जनन की, समस्त अष्टाचार्यों की, आज के आनंद की, स्वामी जी महाराज के प्राकट्य महोत्सव की, रंगीले बिहारी बिहारिन की, रंगीली कुंज परकर की, आज के आनंद की।
जय।
जय जय श्री हरिदास, जय जय श्री हरिदास, जय जय श्री हरिदास।